मैं तुमसे तंग आ गई हूँ। इसकी English होगी I am fed up with you. यह मेरे दिमाग से निकल गया। इसकी English होगी it slipped out of my mind. It slipped out of my mind. Slipped मतलब निकल गया। कुछ तो गड़बड़ है, ऐसा जब आपको किसी से बोलना हो, कुछ तो गड़बड़ है, बोलेंगे आप उसे English में देयर इज़ समथिंग फिशी. कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। अगर किसी को ऐसा कुछ बोलना हो तो आप बोल सकते हैं उसे English में no need to say anything. उसका कोई नहीं है, उसका कोई नहीं है, उसे आप English में बोल सकते हैं ही हैज़ नो वन। मुझे, मुझसे मत उलझो। जब ऐसा किसी को आपको बोलना हो उसे आप English में बोल सकते हैं don't mess with me, don't mess with me मतलब मुझसे मत उलझो। कोई दरवाजे पर है, उसकी English होगी someone at the door, someone at the door. मैं इस बारे में दोबारा सोचूंगा। जब ऐसा किसी को कहना हो तो आप उसे English में कह सकते हैं I will think about it again, I will think about it again. मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगा, इसे आप English में कह सकते हैं I will not let you go, I will not let you go. बोलने से पहले सोचो। जब ऐसा किसी को कहना हो आपको तो उसे English में कह सकते हैं आप थिंक बिफोर यू स्पीक।